तो फाइनली गाइस, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, पिछले शुक्रवार यानी कि 8 मार्च को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के सिंघम Ajay devgan की फिल्म Shaitaan, जिसने सिनेमाघरों में 9 दिन पूरे कंप्लीट कर लिए हैं और फिल्म को रिलीज हुई आज सिनेमाघरों में 10वां दिन चल रहा है, यानी कि फिल्म का आज दूसरा संडे है। लेकिन दोस्तों शायद आप यकीन करें या ना करें, लेकिन फिल्म ने अपने पहले एक हफ्ते में जो कलेक्शन किया था वो तो किया ही था और वो काबिल तारीफ था, लेकिन अब दूसरे हफ्ते में भी ये फिल्म कहां पीछे रहने वाली है। कल फिल्म का दूसरा सैटरडे बहुत ही शानदार और बहुत ही बेहतरीन रहा। यहां तक कि योद्धा और बाकी जितनी भी फिल्में रिलीज हुई थी उन सब फिल्मों ने मिलाकर इतना कलेक्शन किया होगा, Shaitaan फिल्म ने उससे भी, उन सब फिल्मों से भी ज्यादा कलेक्शन किया। जहां दोस्तों Shaitaan फिल्म का दूसरा सैटरडे बहुत शानदार रहा और आज तो फिल्म का दूसरा संडे है, तो आज एक बार फिर से फिल्म के कलेक्शन में जबरदस्त उछाल देखने को मिला है और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कलेक्शन करके आज अपने 10वें दिन कई बड़े रिकॉर्ड अपने नाम कर रही है। और सारे हेटर्स जो ये बोल रहे थे कि भाई Shaitaan फिल्म बॉक्स ऑफिस पर उतनी ज्यादा कमाई नहीं करेगी, उतनी बड़ी ये फिल्म है नहीं, तो मैं आपको बताता चलूं कि मैं आपसे कई बार कह चुका हूं कि फिल्म का बजट कोई मैटर नहीं करता है कि फिल्म के मेकर्स ने कितने बड़े बजट में या कितने छोटे बजट में फिल्म बनाई है। अगर फिल्म दर्शकों को पसंद आ गई तो वो फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट हो जाएगी, फिल्म का बजट चाहे छोटा हो या बड़ा। और यही हुआ है Shaitaan के साथ। एक अच्छी स्टोरी होने के साथ साथ आर माधवन, Ajay devgan, ज्योतिका और जानकी बोदीवाला ने जिस तरह से अपने किरदार को निभाया, जिस तरह से फिल्म की स्टोरी में जान डाली, वो वाकई देखने लायक और काबिले तारीफ है। और यही वजह है कि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रुकने का नाम नहीं ले रही है। तो दोस्तों Shaitaan फिल्म का 10वां दिन है, तो फिलहाल इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा Shaitaan फिल्म अपने पहले 9 दिनों में इंडिया के अंदर और पूरे वर्ल्ड के अंदर टोटल कितनी कमाई करने में कामयाब रही। वहीं आज 10वें दिन ये फिल्म क्या कर रही है, 10वें दिन फिल्म के फिल्म का कौन से शहर में क्या हाल चल रहा है और 10 दिनों में फिल्म टोटल कितनी कमाई कर रही है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के सिंघम Ajay devgan को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें फिल्म Shaitaan की, तो ये एक हिंदी लैंग्वेज की हॉरर थ्रिलर फिल्म थी जिसका फैंस को बहुत ज़्यादा इंतजार था और फिल्म का जब से ट्रेलर रिलीज हुआ था तो ट्रेलर देखने के बाद तो फिल्म के लिए बहुत ज़्यादा हाइप हमें और क्रेज देखने को मिला था और ठीक वैसा हुआ भी, बिल्कुल इरादों पर खरा उतरी है फिल्म अभी तक Shaitaan. Shaitaan फिल्म से जैसी उम्मीदें थी, उम्मीदों से भी बढ़कर इस फिल्म ने अभी तक परफॉर्मेंस दिखाई है। आपको बताता चलूं मैं कि एक हिंदी लैंग्वेज की हॉरर थ्रिलर फिल्म थी जिसको डायरेक्ट किया था विकास बहल ने, फिल्म को प्रोड्यूस किया था विकास बहल, ज्योति देशपांडे और Ajay devgan ने। और फिल्म में हमें Ajay devgan के साथ ज्योतिका, आर माधवन और जानकी बोदीवाला अहम किरदारों में नजर आए। फिल्म का बजट 80 करोड़ रुपए से भी कम का था, तो वही फिल्म को पूरे वर्ल्ड में लगभग 4200 स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था। लेकिन दोस्तों आज फिल्म का 10वां दिन है, यानी कि दूसरा संडे है। लेकिन दोस्तों फिल्म आज बॉक्स ऑफिस पर जो कमाल कर रही है वो वाकई काबिल तारीफ है। आज मुंबई के अंदर फिल्म की 20% से भी ज्यादा की मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी है और फिल्म के पास 600 शोज हो चुके हैं, यानी कि फिल्म की डिमांड को देखते हुए फिल्म के शोज अभी और बढ़ा दिए गए। हालांकि सैटरडे और फ्राइडे फिल्म के शोज कम हो गए थे क्योंकि योद्धा और बस्तर जैसी फिल्में सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी, लेकिन उन फिल्मों को खराब रिव्यू मिलने के कारण Shaitaan फिल्म के पास अभी एक और मौका आ गया है कि ये फिल्म लंबे टाइम तक सिनेमाघरों में चलेगी। तो आज मुंबई में पूरी तरह से सुबह से ही फिल्म ने धमाल मचा रखा है और मुझे उम्मीद है कि आज इवनिंग और नाइट में कम से कम 80 से 85% की ऑक्यूपेंसी फिल्म लेकर ये चलेगी। और यहाँ पे मॉर्निंग में जिस तरह से आज 20% से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी में देखने को मिल रही है वो वाकई शानदार है। दिल्ली एनसीआर की अगर बात करें तो यहाँ पे भी आज 15% से ज़्यादा की मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी और फिल्म के पास 700 शोज है। पुणे के अंदर भी आज मॉर्निंग में लगभग 30% से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास 220 शोज है। बेंगलुरु के अंदर भी आज 20% से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास 180 शोज है। हैदराबाद के अंदर भी आज मॉर्निंग में 10% से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास 115 शोज है। कोलकाता के अंदर भी आज शानदार रिस्पांस मिल रहा है और मॉर्निंग से ही फिल्म के सारे शोज तो नहीं लेकिन कई कई गुना ज्यादा कल के मुकाबले आज फिल्म हाउसफुल नजर आ रही है, क्योंकि कोलकाता में भी आज लगभग 18% से ज्यादा की मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी है और फिल्म के पास एक शोज है। अहमदाबाद में भी आज लगभग 7 से 8% की ऑक्यूपेंसी और फिल्म के पास अभी भी 302 शोज है। चेन्नई के अंदर तो वही मॉर्निंग में देखो भले ही कम रिस्पॉन्स मिले, लेकिन यहाँ पे आफ्टरनून और इवनिंग और नाइट के शोज जो रहेंगे ना वो पूरी तरह से हाउसफुल है, क्योंकि चेन्नई में कल नाइट में भी लगभग 70% की ऑक्यूपेंसी थी। सूरत के अंदर फिलहाल फिल्म की जो मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी आज संडे की बात कर रहा हूं मैं 6% की ऑक्यूपेंसी, यानी कि आज दूसरा संडे है फिल्म का। और सूरत में भी फिल्म के पास अभी 160 शोज है। जयपुर की अगर बात करें तो यहां पे भी लगभग 14 से 15% की ऑक्यूपेंसी आज मॉर्निंग की और फिल्म के पास अभी भी 95 शोज है। चंडीगढ़ में 14% की ऑक्यूपेंसी है आज मॉर्निंग में और यहां पे उम्मीद है कि नाइट में कम से कम पैंसठ से 70 की ऑक्यूपेंसी रहेगी और फिल्म के पास अभी भी चंडीगढ़ में 50 शोज है। भोपाल के अंदर 5% की मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी आज और फिल्म के पास 70 शोज है और लखनऊ में 15% से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास 115 शोज है। यानी कि पूरी तरह से आज फिल्म का दूसरा सैटरडे है और मैंने पूरी तरह से आपको पूरी डिटेल से बताया है कि आज फिल्म बॉक्स ऑफिस पर किस तरह से परफॉर्म कर रही है। फिलहाल अगर मैं बात करूं Shaitaan फिल्म के अभी तक के Box Office Collection की और आज ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है, तो चलिए मैं आपको बताता हूं। फिल्म Shaitaan अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर 15 करोड़ 21 लाख रुपए की कमाई करने के बाद अपने 3 दिनों के वीकेंड पर 55 करोड़ 13 लाख रुपए इंडिया से नेट कर चुकी थी। तो वही फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन था वो 80 करोड़ 31 लाख रुपए हो गया था। चौथे दिन फिल्म ने मंडे को 7 करोड़ इक्यासी लाख रुपए कमाए। पांचवें दिन ट्यूसडे को फिल्म ने 6 करोड़ सत्तावन लाख रुपए कमाए। छठवें दिन फिल्म ने 6 करोड़ सत्ताईस लाख रुपए कमाए। सातवें दिन यानी कि थर्सडे को फिल्म ने 5 करोड़ बयासी लाख रुपए कमाए। और दोस्तों आठवें दिन यानी कि अपने दूसरे फ्राइडे को फिल्म 5 करोड़ 12 लाख रुपए करने में कामयाब रही थी और 8 दिनों में फिल्म Shaitaan 86 करोड़ 72 लाख रुपए इंडिया से नेट कर चुकी है। वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन 103 करोड़ 24 लाख रुपए हो चुका है। ओवरसीज से फिल्म ने कमा लिए हैं 31 करोड़ 78 लाख रुपए और कुल मिला के पूरे वर्ल्ड में ये फिल्म 125 करोड़ 7 लाख रुपए अपने पहले 8 दिनों में पूरे वर्ल्ड से कर चुकी है। अब आता है दोस्तों नौवां दिन यानी कि फिल्म का दूसरा सैटरडे। और दोस्तों फ्राइडे को कितना कलेक्शन था अपने दूसरे दूसरे फ्राइडे को 5 करोड़ 12 लाख रुपए। लेकिन दोस्तों दूसरे सैटरडे को फिल्म ने अपने नौवें दिन 8 करोड़ 30 लाख रुपए कमाए, 8 करोड़ 30 लाख रुपए। और फिल्म ने इंडिया के अंदर जो टोटल नेट कलेक्शन है वो पिचानवे करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर लिया। जहां दोस्तों पिचानवे करोड़ रुपए पहुंच गई है 9 दिनों में। और वहीं फिल्म की जो वर्ल्ड वाइड कमाई है वो एक सौ सैंतीस करोड़ रुपए हो गई है। अब दोस्तों आता है 10वां दिन यानी कि आज का दिन। तो आज की जो ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट है पूरी तरह से मैंने आपको दी है, कौन से शहर में फिल्म का क्या हाल चल रहा है। तो आज 10वें दिन ये फिल्म कम से कम 10 करोड़ रुपए कर रही है और फिल्म की जो 10 दिनों की टोटल कमाई है वो 105 करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो जाएगी। तो वही फिल्म पूरे वर्ल्ड में 150 करोड़ रुपए का आंकड़ा आज पार कर रही है। जहां दोस्तों Ajay devgan आज एक और बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर रहे हैं। 10 दिनों में इनकी फिल्म Shaitaan 100 करोड़ के क्लब में शामिल होकर उससे भी ऊपर यानी कि 105 करोड़ रुपए का बिजनेस कर रही है इंडिया के अंदर। और वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में 150 करोड़ रुपए का आंकड़ा आज पार कर रही है, जो कि काबिल तारीफ है। और फिल्म Box Office पर सुपरहिट हो चुकी है। लेकिन आपको कैसी लगी ये फिल्म कमेंट में जरूर बताइएगा।